आज हम बात कर रहे हैं फेफड़ों की कैपेसिटी बढ़ाने वाली exercise के बारे में। इस exercise को करने के लिए सबसे पहले सीधे खड़े होकर श्वास अंदर भरते हुए हाथों को फैलाएँ और रीढ़ की हड्डी को पीछे की तरफ मोड़ते हुए पीछे बेंड करें, थोड़ा सा गर्दन को भी पीछे लेके जाएँ। फिर श्वास छोड़ते हुए वापस सीधे खड़े हों और हाथों को आगे मिलाएँ। इस प्रक्रिया को निरंतर आप 15 से 20 बार कर सकते हैं। वीडियो में सुनीता जी व उषा जी आपको करके दिखा रही हैं। इसी प्रकार से आपने इस exercise को करना है। ज़बरदस्ती ना करें, देखा देखी ना करें, अपने क्षमता के अनुसार इस exercise को आपने करना है। अब आइए बात करते हैं इस exercise से होने वाले फ़ायदों के बारे में। जिन पुरुष और महिलाओं की श्वास फूलती हो, बल्कि आजकल तो यह बीमारी युवाओं में भी फैल गई है, उनकी भी श्वास बहुत जल्दी फूलने लगी है, तो ऐसे लोग प्रतिदिन नियमित रूप से इसका अभ्यास करें। 15 से 20 बार से शुरू करके 2 से 3 राउंड, जिसमें आप धीरे-धीरे इसके राउंड बढ़ा सकते हैं, संख्या बढ़ा सकते हैं और 20 से इसको 40 आवृत्ति तक आप कर सकते हैं। इस exercise को करते हुए हमारे फेफड़े फैलते हैं और सिकुड़ते हैं, जिससे ऑक्सीजन का लेवल फेफड़ों में बढ़ जाता है और फेफड़े मजबूत होते हैं। टीबी जैसी खतरनाक बीमारी से भी यह हमें बचाती है, इसलिए इस exercise को नियमित रूप से सबको करना चाहिए। इस exercise को करने से हृदय के जो रोगी हैं, हार्ट की जिनको प्रॉब्लम रहती है, उनको काफ़ी लाभ मिलता है, क्योंकि इससे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन का लेवल बढ़ जाता है और जिससे हार्ट अच्छी प्रकार से ऑक्सीजन को सभी अंगों तक भेज देता है। पुरानी से पुरानी खांसी की जिनको समस्या है, यदि वो लोग इस exercise को नियमित रूप से करते हैं तो उनकी यह समस्या कुछ ही दिनों में स्वतः ठीक होने लग जाएगी। दमा एवं श्वास के रोगियों के लिए यह exercise बहुत लाभकर है। प्रतिदिन इसको करने से दमा व श्वास के रोगी ठीक होने लगते हैं। कंधों के दर्द के रोगियों के लिए यह exercise बहुत लाभकारक है। प्रतिदिन इसका अभ्यास करें। cervical के रोगियों को भी इस exercise से लाभ मिलता है। जिनको थायराइड की समस्या है उनको भी इस exercise का प्रतिदिन अभ्यास करना चाहिए, काफ़ी लाभ मिलेगा। यदि किसी व्यक्ति के हाथों में कंपन रहती है तो उसको इस exercise का प्रतिदिन अभ्यास करने से इस बीमारी से छुटकारा मिल जाता है। यह exercise हमारी रीढ़ की हड्डी को लचीला बनाती है और हमारी बॉडी का जो स्टेमिना है उसमें भी काफ़ी इजाफा करती है।
इसको नियमित करने से मुखमंडल की आभा बढ़ती है, ओज व तेज में भी वृद्धि होती है, इसलिए नियमित रूप से इसको करें, आपका चेहरा चमकने लगेगा। प्रतिदिन इस एक्सरसाइज का अभ्यास करने से मानसिक शक्ति बढ़ती है और आंतरिक शांति व्यक्ति को अनुभव होने लगती है। ध्यान रखें, हाइपर cervical के रोगी इस exercise को ना करें। इसके अलावा जिनको पीछे झुकने पर चक्कर आते हों, ऐसे रोगी भी इस exercise को ना करें। शुरू में इस exercise का अभ्यास आपको किसी अच्छे अनुभवी योग प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में करना चाहिए। उसके बाद इस exercise को आप प्रतिदिन स्वयं से भी कर सकते हैं। वीडियो को अन्य लोगों तक भी शेयर कर दें जिससे उनको भी फ़ायदा हो। सबके भले में अपना भला, इसी भावना के साथ आओ ईश्वर से प्रार्थना करें, सब स्वस्थ हों, सब निरोग हों। धन्यवाद। जय भारत, वंदे मातरम।